जय श्री गणेश जी दोस्तों, मैं हूँ आचार्य संध्या सक्सेना, महालक्ष्मी ज्योतिष धातु संस्थान की तरफ़ से, और यह है काम कामेश्वरी माता का मंदिर, ललिता देवी और नैमिषारण्य धाम में है। और इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसमें जो देवी हैं मतलब माँ पार्वती हैं, ये भगवान शंकर पार्वती जो हैं और माता शंकर जो हैं, उनकी गोद में माँ पार्वती बैठी हुई हैं, आप इसमें देख सकते हैं। और ये काम कामेश्वरी है जिनके जीवन में जय श्री गणेश जी, इस मंदिर के बारे में बताने से पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप इस मंदिर में जाएँगे कैसे। तो ये सीतापुर एक जगह है जो उत्तर प्रदेश के अंदर आता है और इसमें आता है मिश्रिक। मिश्रिक सीतापुर में आप जब जाएँगे तो वहाँ नैमिषारण्य धाम आता है। ये नैमिषारण्य धाम वही धाम है जहाँ पर माता सती जब भगवान जो शिव है उनकी भगवान शंकर ने जब माता पार्वती यानी कि सती माता को जो उनका पहला जन्म था मना किया था कि दक्ष प्रजापति के घर पे नहीं जाना है, फिर भी वो जिद से गई थी और वहाँ पे वो जाके अग्नि में जब भगवान शंकर की बेइज्जती हुई, वहाँ पे अपमान हुआ तो उसको सहन नहीं कर पाई उनके पिता के द्वारा, दक्ष के द्वारा, और वो जाके वहाँ पे दक्ष कुंड में कूद गई थी, जो कि मेरे घर हरिद्वार से मात्र पाँच या दस किलोमीटर आठ किलोमीटर की दूरी पे है। वहाँ से जब भगवान ने माता सती का शरीर उठाया था और उसको उठाने के बाद वो उसको लेके बहुत संसार भर में गिरे, घूमे थे और भगवान विष्णु ने माता पार्वती के शरीर पे सती के शरीर पे बाण चला के उनके एक एक अंग को मतलब विच्छेद किया था, जिससे कि उनकी जितनी जल्दी शरीर की जो है, जितना जल्दी उनका शरीर जो है जल के भस्म हो सकेगा और जितनी जल्दी उनका शरीर विच्छेद होगा उतनी जल्दी उनका नया रूप, नया जन्म माता पार्वती के रूप में हो पाएगा। इसलिए शरीर के बहुत सारे टुकड़े हुए, इक्यावन टुकड़े ऐसा कहते हैं, कुछ लोग एक सौ आठ टुकड़े भी बोलते हैं। ये भारत के और नेपाल, बांग्लादेश और यहाँ पे जो है पाकिस्तान तक में गिरे हुए हैं और इन्हीं पवित्र स्थानों पे माता के अलग-अलग जो है शक्तिपीठ बने हुए हैं। तो मैं जिस जगह पर हूँ यहाँ पे माता का हृदय गिरा था और आपने पहले भी सुना होगा कि ललिता देवी का बहुत नाम फेमस है। ललिता देवी माता के मंदिर में ही जाने का मुझे सौभाग्य मिला। मैंने जैसे आपको बताया यूपी सीतापुर में मिश्रिक में नैमिषारण्य धाम में माता ललिता देवी का ये शक्तिपीठ है जहाँ पे माता का हृदय गिरा था, सती माता का। इसलिए यहाँ पे भगवान शिव जो है, चूँकि शिव माता के हृदय में वास करते थे, इसलिए यहाँ साक्षात आप शिव भगवान को महसूस कर सकते हैं। और यहाँ पे यदि आपके जीवन में प्यार की कमी है, शादी करना चाहते हैं, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, या आपकी माता पिता के मतलब को मना रहे हैं शादी के लिए, वो मान नहीं रहे हैं, या फिर आपको विवाह की दिक्कत आ रही है, आपकी समस्या शादी की नहीं हो पा रही है, या आपकी पत्नी या आपकी पति ने आपको धोखा दिया है, तलाक देने को कह रहा है, ऐसी कोई भी अगर कंडीशन है तो आपको ललिता देवी मंदिर में यहाँ पर आइए। यहाँ पे जो मैं काम कामेश्वरी मंदिर में आपको दर्शन करा रही हूँ, ये हज़ार साल पुरानी मूर्ति है।
जिसमें माता की जो है पार्वती भगवान शंकर की गोद में बैठी हुई हैं और इसको दर्शन करने से आपके बहुत सारे काम बन जाते हैं। मैं आपको सीरीज़ में पूरा दिखा रही हूँ, आगे पंडित जी से बात भी करवाऊंगी जो उसके बारे में बताएंगे कि इस मंदिर की क्या खासियत है। अभी आपको मैंने आपको बताया नैमिषारण्य धाम जाना है, जो आपको रास्ता बता तो आपको जैसे मैंने बता दिया सीतापुर, सीतापुर में मिश्रिक, मिश्रिक में नैमिषारण्य धाम, नैमिषारण्य धाम में ललिता देवी का मंदिर और ललिता देवी के मंदिर में आपको ये काम कामेश्वरी मंदिर मिलेगा। यदि आपको प्रेम विवाह करना हो, यदि आपको शादी विवाह में दिक्कत आ रही हो, आपके पति पत्नी के ज़्यादा झगड़े हो गए हों, तो आपको इसके दर्शन करने चाहिए। अब मैं आपको थोड़ी देर का टाइम दे रही हूँ, आप इसमें अगर आप नहीं, आप आ नहीं सकते हैं, आप बहुत दूर रहते हैं, आप देश विदेश में बैठते हैं, आप किसी और ऐसी जगह पे बैठते हैं जहां आप इस मंदिर के दर्शन नहीं कर सकते हैं, तो आपको मैं दे रही हूँ, आप इस मंदिर के दर्शन कीजिए और आपकी जो भी मनोकामना है उसको आप बोलते रहिए, लगातार बोलिए। आपकी जो भी मनोकामना है देवी से प्रार्थना कीजिए कि हे देवी, जैसे ही मेरा <clears throat> प्रेम विवाह होगा या मेरा विवाह होगा या मेरी पति या पत्नी का संबंध मुझसे अच्छा होगा, या आपका जो भी प्यार का संबंध है, चाहे वो एक तरफा ही हो, चाहे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर हो, जो भी आपकी रिलेशनशिप मजबूत हो, जो भी आप चाहते हैं, लेकिन किसी गलत काम के लिए नहीं, जो जायज़ काम हो उसके लिए आपको जो भी इच्छा बोलनी है आप इसमें माता का ध्यान करते हुए बोलिए। मैं आपको ये टाइम दे रही हूँ स्पेस, जिसमें आपको भगवान शंकर का ध्यान करते हुए, माता पार्वती का ध्यान करते हुए अपनी मनोकामना को बोलिए और प्रार्थना कीजिए कि मेरी जो इच्छा है, मेरी जो मनोकामना है वो पूर्ण हो। जब भी मेरा काम पूरा हो जाएगा तो मैं ललिता देवी माता आपके दर्शन करने और इस मंदिर के दर्शन करने अपने साथी के साथ आऊँगी। और अगर मैं साथी के साथ इस मंदिर में दर्शन करने नहीं आ पाई तो फिर मैं मेरे आसपास में जो भी माता पार्वती और शिव का जो भी मंदिर होगा मैं उसमें दर्शन करूँगी। वैसे कोशिश कीजिएगा आपकी मनोकामना पूरी हो तो आप इसी मंदिर में आके उतारें और इस मंदिर में उतारने के लिए आपको प्रसाद लगाना होगा और माता को एक चांदी की पायल भेंट करनी होगी जब भी आपकी मनोकामना पूरी होती है। इसके अलावा जो भी आप पूजन भंडारा करना चाहें वो आप कर सकते हैं। तो मैंने आपको जो टाइम दिया है इसमें आप अपनी मनोकामना बोलते रहिए और आगे पंडित जी बताएंगे इस मंदिर की महिमा।
प्यार की कमी हो जाती है, जिनके जीवन में सुखों की कमी हो जाती है, उसको इस मंदिर में आना चाहिए, दर्शन करना चाहिए। बाकी आपको ये बताएंगे, बताइए आप कुछ बताना चाहेंगे इस मंदिर की विशेषता?
जी। ये ललिता देवी बहुत पुराना मंदिर है। ये ललिता देवी का पहले ही प्राचीन मंदिर है।
और यहाँ पे यहाँ पे माता का क्या गिरा था?
काम कामेश्वर है। ये माता का हृदय गिरा था।
सती माता का।
जी।
और ये मंदिर है जो है काम कामेश्वरी से क्या खासियत है इस मंदिर में, इस, इस, इस मूर्ति की?
ये ललिता देवी का प्राचीन मंदिर है। काम कामेश्वरी माता मंगला गौरी है।
हाँ।
ये शंकर पार्वती है, ब्रह्मा विष्णु है। ये ललिता साथ में आता है
जी। और ये संबंधों के लिए, प्रेम संबंधों के लिए
सब माता जी का आता है।
ठीक है,
सभी लोग प्रसाद लगाए। जी हाँ।
तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमेशा खुश रहिए। और <clears throat> जब भी आपको टाइम मिले आप इस मंदिर में जाइए, नहीं जा सकते हैं तो जैसा बताया है सभी के लिए मैं सोचती हूँ, मैंने आप सबके लिए वहाँ पूजा लगाई है, प्रार्थना लगाई है। जो भी मुझसे जुड़े हुए हैं तो आप भी इसका आनंद उठाइए। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, जितना आप शेयर करेंगे आपकी मनोकामना उतनी तेज़ी से स्प्रेड होगी संसार में और आपकी इच्छा उतनी तेज़ी से पूरी होगी। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।